एक किशोरी को बेवफा बता कर उसके साथ मार पीट करने का वीडियो वाइरल होते ही क्राइम रांच के टीम चांच में चिट गई तुरंद आरोपियों की पहचान कर उसे गिरफतार किया गया बाद ने पता चला कि वह लगातार किशोरी का शारिक शोशन भी कर रहा था पाच्वावली थाने में आरोपिय यवक और उसके साथी की खिलाफ मामला तरस किया गया पकड़े के आरोपियों में बंगाली पंचा निवासी, समेर खान, सलीम खान और एशुदरानगर निवासी मुहमद शकीन, मुहमद सिद्धकी का समावेश है पलिस ने 17 वरश्य पीरता की शिकायत पर मामला तरस किया है समीर को अपने वीडियो बना कर सोशल मीडिया पर वावाई लूटने का शौक है उसने कई वीडियो बनाए और लोगों से अच्छा प्रतिसाथ भी मिला लेकिन 20 दिन पहले उसने जो वीडियो अपने इंस्टाग्राम पर अपलूट किया वह पलिस तक पहुच गया वीडियो था भी कुछ ऐसा ही कि कोई भी देकर हैरान रहे चाए समीर और शाकी ने 17 वर्श किशोरी को बेवफाब बता कर उसके साथ काली गलच और मार्पीट का वीडियो बनाया था यह वीडियो पलिस कमिशनर अमितेश कुमार तक पहुच गया ट्विटर सोशल मीडिया वर एक वीडियो आला होता तला नाकपूर पलिसान ना अटाक केलेला होता तो सोशल मीडिया सेल साइबर पेट्रोलिंग दारे ते आपलेकड आला हा तो जो एक गुणेगार होता जान एका मुलीला गाडी वर बस हुँन गिवन जात होता आणि धमकी देत होता तला तर आशी ती वीडियो क्लिप होती त्यान अंतर त्याचा शोद घेटला क्राम बैंच युनीट तीन दारे उन्होंने क्राइम ब्रांच को कारवाई के निर्देश ती साइबर पिलस की मदद लिकर क्राइम ब्रांच का युनेट तीन काम में चुट गया वीडियो और आईडी के जरी पुलस समीर और शाकी तक पहुँच गई इसके बाद किशोरी से पूछताच की गई बताया जाता है कि दो वर्ष पहले सोशिल मीडिया के जरीए ही किशोरी की दोस्ती समीर से हुई थी समीर ने उसे अपने प्रेम जाल में फसाया शाली का जासा देकर समय समय पर उसके साथ दुष कर्म किया किशोरी का अन्य यूगों के साथ बाचीत करना उसे पसंद नहीं था वह किशोरी पर शक करता था बीते मा चन दिन की पाटी में किशोरी ने एक यूग से ज़्यादा बात कर ली इस वजह से समीर चुर्ग्या दूसरी योग के साथ प्रेन संबन होने का उसनी आरोप लगाया